नमस्कार विद्यार्थियों, जीत आईएएस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, यूकेपीएससी द्वारा लेक्चरर की जो भर्ती आई है उसमें हम स्क्रीनिंग की तैयारी तो कर ही रहे हैं और साथ-साथ में हमारे जो मेंस के सब्जेक्ट हैं तो उसके अंतर्गत हम Political science की भी तैयारी प्रिपरेशन कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, सबसे ज़्यादा जो सीटें हैं Political science में हैं और एक बहुत अच्छा मौका है आपके पास Political science में करियर बनाने का। तो उसी के रिगार्डिंग हम यहाँ पर जो है Political science में चर्चा करने के लिए आपके साथ मौजूद हैं। आज हम बात करेंगे इसी के अंतर्गत लोकतंत्र की, क्योंकि हमारे वहाँ पे क्लासेज जो है शुरू हो चुकी हैं jeet ias online platform पे। तो आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड से जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पे हमारे नंबर चल रहे होंगे, आप उस पर कॉल कर सकते हैं किसी भी समय। तो वर्किंग आवर में आप कॉल कीजिएगा, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। और साथ में अगर Political science से कोई संबंधित आपकी जानकारी हो तो मुझसे भी आप पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी के अंतर्गत हम आज बात करेंगे लोकतंत्र के बारे में। लोकतंत्र जिसको हम क्या बोलते हैं आपका Democracy, ठीक है। तो जिसको क्या बोला जाता है आपका Democracy भी बोला जाता है इंग्लिश में। देखिए, ये जो लोकतंत्र आपका Democracy आपका टॉपिक है, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। एक्चुअली आपने पिछली बार पेपर देखा होगा और इस बार जो पेपर आ रहे हैं, मैंने लास्ट टाइम भी कुछ एक वीडियो आपके अपलोड किए थे हमारे प्लेटफॉर्म पे, jeet ias प्लेटफॉर्म पर, तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा, मैंने आपको बताया था। और आपने एलटी का एग्ज़ाम भी देखा होगा, जिनका जो है एसएसटी से एग्ज़ाम था, पेपर जो है काफ़ी अच्छे स्तर का पूछा जा रहा है। अब वो चीज़ें नहीं हैं कि जो आपका बेसिक चीज़ें आपसे पूछी जाएं, तो इसलिए जो है आपकी तैयारी भी उसी लेवल की होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपका प्री के बाद, क्योंकि उन्होंने प्री की डेट दी है कि अप्रैल में आपका जो है यूकेपीएससी का प्री होगा, तो उसके बाद आपका जो मेंस होगा उसकी डेट दी नहीं है, तो हो सकता है आपका जुलाई तक जो है आपका मेंस की डेट भी आ जाए करके। फिर इससे क्या होगा कि आपका प्री तो क्लियर हो जाएगा, लेकिन आपको मेंस के लिए समय नहीं मिल पाएगा, तो वहाँ पे एक बड़ी समस्या होगी। तो इसलिए आप जो है मेंस की तैयारी भी प्री के साथ जो है, जिसको आप स्क्रीनिंग बोल रहे हैं, स्क्रीनिंग के साथ साथ आपका जो है मेंस जो आपका सब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट की तैयारी भी साथ में अगर आप करते रहें तो ये आपके लिए बड़े फ़ायदे का सौदा होगा। और दूसरी आपकी जो है सारी चीज़ें साथ साथ में क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। तो आज हम बात करेंगे लोकतंत्र के बारे में, Democracy के बारे में। थोड़ा आपका जो टॉपिक है बड़ा वाइड है। और दूसरा एक और चीज़ बता दूं, इसमें जितने भी आपके राइटर होंगे या जितने भी आपके इसमें थिंकर होंगे, विचारक होंगे, जिन्होंने भी आ, किसके बारे में, लोकतंत्र के बारे में कुछ कहा है, तो उसको भी हम इसमें देखेंगे। और दूसरा क्या है ना, बेसिक चीज़ें, ऐसा नहीं है कि आपका बेसिक नहीं आएगा। कई बार क्या करता है जो लोक सेवा आयोग है, यूकेपीएससी आप जिसको आप कहते हैं, कि वो क्या कर देता है, आपको आसान प्रश्नों में भी उलझा देता है। तो इसलिए हमें जो है ध्यान देना पड़ेगा कि जो आसान प्रश्न है वो भी आपके क्या ना हो, गलत ना हो। एक और चीज़ मैं आपको हर समय जब भी टॉपिक शुरू करता हूँ, क्योंकि ऐसे प्रश्न जो है पहले जो है आयोग द्वारा पूछे गए हैं, जैसे इस शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है करके, तो कई बार जो है ग्रीक शब्द होता है, कई बार लैटिन शब्द होता है, तो बच्चे जो है बड़े कंफ्यूज होते हैं। कई बार फ्रेंच शब्द भी होते हैं, ठीक है, और कई बार जो है आपका इंग्लिश शब्द होता है, तो अलग अलग भाषाओं के शब्द होते हैं, तो इसमें जो बड़ा कंफ्यूजन होता है। तो कुछ ही टॉपिक हैं आपके उसमें जो आपके बेसिक से रिलेटेड हैं, जिसको आप पॉलिटिकल थ्योरी के नाम से जानते हैं, जैसे स्वतंत्रता, समानता, न्याय, तो उसी के अंतर्गत आपका एक टॉपिक है लोकतंत्र का करके। तो लोकतंत्र को भी हम क्या करेंगे, इसी कॉन्सेप्ट, यही एस्पेक्ट में देखेंगे कि ये इस शब्द की जो उत्पत्ति है वो किससे हुई है। तो जैसा कि आपको जनरली पता होगा, डेमोस प्लस क्रेशिया एक शब्द है, तो उन दो शब्दों से आपका इस इसकी क्या हुई है, उत्पत्ति हुई है। एक जिसको बोला गया है डेमोस, ठीक है, और दूसरा शब्द है आपका जिसको बोला गया है क्रेशिया, ठीक। और ये जो दोनों शब्द हैं Democracy और क्रेशिया, ये जो है आपका किससे लिए गए हैं, इसको जरूर याद रखिएगा, क्योंकि इससे प्रश्न पहले पूछा जा चुका है। ग्रीक भाषा का शब्द है, ग्रीक भाषा, ठीक है। तो ग्रीक भाषा के शब्द से क्या किया गया है आपका डेमोस प्लस जो क्रेशिया है, इसकी इसको अंग्रेजी में Democracy, और वैसे क्या बोला जाता है आपका लोकतंत्र बोला जाता है। तो एक प्रश्न आपका यहाँ से बनता है कि आपका जो ग्रीक भाषा का शब्द है डेमोस और दूसरा है क्रेशिया, तो इससे क्या किया गया है, लिया गया है, और इसका अर्थ होता है डेमोस और क्रेशिया का जनता का शासन। ये बेसिक सा है, लेकिन जनता का शासन, ये थोड़ा बहुत आपने पढ़ा भी होगा पहले, लेकिन इस शब्द को आप जरूर याद रखिएगा कि ये ग्रीक भाषा के क्या लिया गया है, उससे ग्रीक भाषा के शब्द से लिया गया है या ड्राइव हुआ है कौन सा, लोकतंत्र, जिसको हम क्या बोलते हैं आपका Democracy बोलते हैं, ठीक। अब एक जो परिभाषा है वो बहुत पूछी जाती है अब्राहम लिंकन की, ये तो समझ में आ गया होगा।
अब्राहम लिंकन जो थे आपका अमेरिका के राष्ट्रपति थे। ठीक है, अब बात यह है, यह है बहुत सरल। अब एक्चुअली क्या होगा, वहां पे आपको कंफ्यूज कर देगा यूकेपीएससी। कैसे? वो पूछेगा जनता का जनता द्वारा जनता के लिए है, या जनता का जनता के लिए जनता द्वारा है, तो ये आगे पीछे शब्दों को कर देगा। ध्यान से सुनिए मेरी बात को, है बहुत बेसिक प्रश्न। एक तो ये होगा, और एक मैंने देखा था अभी कुछ एक एग्जाम हुए थे, वहां पर इसमें पूछा गया था कि जो अब्राहम लिंकन द्वारा जो परिभाषा दी गई है वो परिभाषा उन्होंने किस भाषण में दी गई थी, ये नहीं पूछा, और साथ में क्या पूछ लिया कि किस भाषण में उन्होंने आपका इसको दिया गया था करके। तो अठारह सौ बासठ में एक जगह है गिट्सबर्ग करके, तो गिट्सबर्ग में उन्होंने क्या किया, अपने भाषण में इस किसको क्या दिया था, इस परिभाषा को दिया था। तो मैं लिख भी देता हूं, तो अठारह सौ बासठ के गिट्स या गेटिस भी बोलते हैं कहीं पर, कहीं पर, कहीं पर आपका गिट्स भी बोलते हैं, तो आप जो लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। गेटिस लिखिए, अच्छा लगेगा। गेटिसबर्ग के भाषण में, जगह है ये गेटिसबर्ग, तो गेटिसबर्ग के गेटिसबर्ग भाषण में इन्होंने ये परिभाषा दी थी। और परिभाषा क्या थी, इसको याद रखिएगा, जनता का जनता द्वारा, जनता का जनता द्वारा जनता के लिए शासन होता है, जनता के लिए शासन होता है। ठीक है, ये सीक्वेंस में याद कीजिएगा। तो उसको क्या बोलते हैं हम, लोकतंत्र बोलते हैं। जब हम परिभाषा की बात करेंगे तो ये परिभाषा आपको याद रखनी पड़ेगी। तो ये परिभाषा है आपका लोकतंत्र जनता का, लोकतंत्र भी लिखी दीजिए इसके आगे, लोकतंत्र जनता का जनता द्वारा जनता के लिए क्या होता है आपका शासन है, होता है या शासन है करके। तो ये परिभाषा जो है, ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है। उसका जो गेटिसबर्ग का भाषण है तो उस भाषण में इन्होंने इस परिभाषा को दिया था। ठीक है, इसके बाद ये अब्राहम लिंकन की परिभाषा है, तो सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए। तो इसमें जो है आपका किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए, आगे पीछे करके आपको दिया जा सकता है। ठीक है, दूसरा इसमें जो परिभाषा है वो परिभाषा है सीले की। तो सीले कहता है लोकतंत्र ऐसा शासन है जिसमें देश का बड़ा भाग या विशालकाय समूह क्या करता है, शासन करता है। दूसरी परिभाषा है आपके सीले की। पहली है अब्राहम लिंकन की। तो एक चीज आपको तो ये रखनी है ग्रीक भाषा की, और दूसरा ये गेटिसबर्ग जरूर याद रखिएगा, ये प्रश्न हाल फिलहाल में पूछा जा चुका है कई जगह, तो इसलिए आपको गेटिसबर्ग भी क्या रहना चाहिए, याद रहना चाहिए। तो दो चीजें आप क्या करेंगे, याद रखेंगे। तो तीसरी चीज है इसमें जो आपकी जो परिभाषा है सीले की, सीले, जब हमने स्वतंत्रता आपका पढ़ाया था तो हमने वहां पर भी बात की थी सीले की परिभाषा की। तो यहाँ पर भी सीले कहते हैं कि लोकतंत्र एक ऐसा शासन है जिसमें जनता का जो है विशालकाय समूह या बड़ा भाग क्या करता है, आपका शासन करता है। लोकतंत्र एक ऐसा शासन है जिसमें क्या करेगा, देश का बड़ा भाग एक ऐसा शासन है जिसमें जनता का बड़ा भाग शासन करता है। ये परिभाषा है आपकी सीले की। ठीक है, तो लोकतंत्र एक ऐसा शासन है जिसमें जनता का बड़ा भाग शासन करता है। एक और परिभाषा है आपकी जेम्स ब्राइस की, या ब्राइस भी सीधे लिख सकते हैं आप, जेम्स ब्राइस। इनकी बुक भी मैं, मैं आपको बता रहा हूं कि इन जिस बुक में इन्होंने क्या दिया है, ये परिभाषा दी है। ये बुक भी कई बार पूछी जाती है, मॉडर्न Democracy करके इनकी किताब है, इंग्लिश में ही याद रखिएगा। पिछली बार जो है यूकेपीएससी ने आपको इंग्लिश में ही जो है आपके क्या पूछे थे, ये बुक्स के नेम पूछे थे। अगर आपको लगता है कि ये हिंदी इसका कन्वर्ट कर दिया गया है, क्योंकि जो इसकी हिंदी होती है वो बड़ी टिपिकल होती है, वहाँ पे कठिन बना देते हैं, तो इसलिए जो है आप एक बार जरूर देख लीजिएगा इंग्लिश का इंग्लिश वर्जन। इतना टाइम रहता है उसमें, अच्छा खासा समय रहता है, तीन घंटे समय रहता है, तो अच्छा खासा समय रहता है, तो आप एक बार जरूर इसका क्या देख लीजिएगा, इंग्लिश वर्जन जरूर देख लीजिएगा। तो इनकी जो बुक है वो है आपका मॉडर्न Democracy, मॉडर्न डेमोक्रेसी। तो मॉडर्न Democracy इनकी किताब है। तो इस किताब में इन्होंने क्या दी है, आपकी परिभाषा दी है। और इस इसे अगर हिंदी में याद करना चाहें तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, आधुनिक लोकतंत्र लिख सकते हैं। तो आधुनिक लोकतंत्र लिख लें, या इसको जो है ऐसे ही याद करें कि ये क्या है आपका मॉडर्न Democracy है। तो ये, ये कहते हैं कि लोकतंत्र एक ऐसा शासन है जिसमें लोग जो है अपनी इच्छा को वोट द्वारा व्यक्त करते हैं। इसमें इन्होंने ये कहा है, लोकतंत्र एक ऐसा शासन है जिसमें लोग अपनी इच्छा को वोट द्वारा व्यक्त करते हैं।
ठीक है, जिसमें लोग जो है अपनी इच्छा को वोट द्वारा क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं। ठीक, तो ये तो कुछ परिभाषाएं हो गई। इसके अलावा अब जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, थोड़ा सा और अच्छा प्रश्न इसमें और एक ये बन सकता है कि निम्नलिखित में से लोकतंत्र क्या है और लोकतंत्र क्या नहीं है। ठीक है, दो प्रश्न इसमें हो सकते हैं। अब ये तो परिभाषाएं हैं, ये तो फैक्ट है, माना फैक्ट नहीं पूछा जैसा आजकल पूछा जा रहा है प्रश्न। उसने पूछा कि निम्नलिखित में से लोकतंत्र क्या है, ये तो आपको आप देख लेंगे तो कहीं पर भी मिल जाएगा, लेकिन वो क्या देखना चाह रहा है बच्चे में, वो ये देखना चाह रहा है कि बच्चा क्या ये लोकतंत्र को समझा या नहीं समझा, ठीक है, उसके समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। अभी जब हमने एग्जाम देखे, पेपर देखे, अभी आप लोगों ने देखा होगा कि जब आपका पीसीएस का पेपर हुआ था तो पीसीएस के पेपर में आपका जो सेकंड पेपर होता है उस पेपर में आपका क्या रहता है कि उसमें रीजनिंग रहती है। फर्स्ट पेपर आपका जीएस का रहता है और सेकंड पेपर आपका रीजनिंग का रहता है। तो जो बच्चे थे, मैथमेटिक्स बैकग्राउंड वालों की बात कर रहा हूँ मैं विशेष तौर पर, तो उन्होंने ये सोचा कि हमारी जो है हमको मैथ्स आती है तो हम रीजनिंग जो है आसानी से क्या कर लेंगे, कर लेंगे। ठीक है, जैसे एसएसटी एलटी में हुआ था बच्चों के साथ, उन्होंने भी जो मैथ्स और साइंस वाले थे उनको ये लगता था कि हमें मैथ्स आती है तो हम इसको क्या कर लेंगे, आपका जो आपके इसमें जो भी आएंगे पाँच सात क्वेश्चन शायद आपके थे एलटी में, तो हम इसको बना लेंगे। लेकिन दिक्कत क्या हुई वहां पर, वहां पर दिक्कत ये हुई कि जो बच्चों के समझ में ही नहीं आए प्रश्न। एक्चुअली हुआ क्या, तो बच्चों वो यही जानना चाह रहा है कि बच्चे के रीजनिंग आती है नहीं आती है। ऐसे ही यहाँ पर भी है, क्या बच्चे को ये जो आपका लोकतंत्र है ये समझ में आया नहीं आया, तो आपका प्रश्न यहाँ से बन सकता है। फैक्ट ना पूछ के वो पूछ दिया आपसे। ठीक है, तो लोकतंत्र क्या है और लोकतंत्र क्या नहीं है, तो मैं दोनों प्रश्न आपको बता देता हूं। लोकतंत्र एक शासन व्यवस्था है, बिल्कुल है भाई। ठीक है, अब प्रश्न कैसे बनेगा उसकी बात करते हैं। लोकतंत्र है, अभी तक जो हमने पढ़ा तो हमने कहा लोकतंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था है जनरली जिसमें क्या करते हैं, आपका जो लोग हैं वो शासन में प्रतिभाग करते हैं। ठीक, यही तो है जनरल। अगर हम समझें कि जो लोग हैं, लोगों का शासन जिसको कहा जाता है, लोग प्रतिभाग करते हैं शासन में, तो ये क्या है, एक शासन व्यवस्था है। लोकतंत्र एक, इसको ध्यान से देखना आप, शासन व्यवस्था है, बिल्कुल है भाई, लोकतंत्र एक शासन व्यवस्था है। दूसरा, लोकतंत्र एक सामाजिक व्यवस्था भी है। ठीक है, सामाजिक व्यवस्था कैसे है? सामाजिक व्यवस्था ऐसे है कि भाई हम समाज में इसी चीज को तो एक्सेप्ट करते हैं कि जहां ज्यादातर लोग किसी चीज के पक्ष में हो तो माना ये जाता है कि ज्यादातर लोग इसको समाज क्या कर रहा है, पसंद कर रहा है। तो ये हम ये पहले से ही निर्णय लेने की एक प्रथा चली आ रही है। जैसे हम लोग बैठते थे पहले, अगर आप प्राचीन समय में देखें तो वहां पर यही होता था, जब सब लोग बैठे रहते थे तो ये देखा जाता था ज्यादातर लोग जिस चीज के पक्ष में होते थे, जैसे पंचायतें होती थी उसमें भी यही देखा जाता था, जो पंच होते थे वो निर्णय लेते थे और फिर जनता की राय भी उसमें पूछी जाती थी, इंक्लूड की जाती थी। तो ये क्या है, एक आपकी सामाजिक व्यवस्था भी है, ठीक है। तो लोकतंत्र क्या है, एक सामाजिक व्यवस्था भी है, लोकतंत्र एक शासन व्यवस्था भी है। इसके अलावा लोकतंत्र एक जीवन पद्धति भी है, जीवन पद्धति भी है, ठीक है। हमारा पूरा जीवन ऐसे ही चलता है, जहां पर क्या होता है, बहुमत होता है, हम उसको क्या कर, किया जाता है, उसको माना जाता है जनरली, ठीक है। हमारा पूरे जीवन का पैटर्न ही क्या है, ऐसा है। इसके अलावा जो आपका लोकतंत्र है ये मनोवृत्ति भी है, एटीट्यूड भी है, ठीक है। कैसे है वो, इसलिए है क्योंकि हम ये मान लेते हैं कि ज्यादातर जिन लोगों ने हाँ कहा कि हमको मानना पड़ता है कि हमको ये लगता है कि ज्यादातर लोग अच्छा कह रहे हैं तो अच्छा ही होगा भाई, तो एक मानसिक स्थिति भी है, ठीक है। तो लोकतंत्र एक क्या है आपका, मनोवृत्ति भी है। याद रखिएगा, इससे प्रश्न बनेगा आपका, मनोवृत्ति है, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको क्या रखनी पड़ेंगी, याद रखनी पड़ेंगी कि लोकतंत्र क्या है। तो ये चारों ऑप्शन आपको याद रखेंगे, रखने पड़ेंगे, ठीक है। समझ में आ गया। अब बात करते हैं भैया लोकतंत्र नहीं है, लोकतंत्र, अब लोकतंत्र ये तो है, अब लोकतंत्र क्या नहीं है? लोकतंत्र ये नहीं है कि भैया लोकतंत्र अगर आप क्या कर दें, लागू करते हैं, कर दें कहीं पे, ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहां पे सब सामाजिक आर्थिक एक रूपता आ जाएगी, सब लोग माला माल हो जाएंगे, ऐसा तो है नहीं। ज्यादातर लोगों ने कह दिया तो इसका मतलब ये थोड़ा है कि हमेशा वो सही हो जाएगा। तो लोकतंत्र ऐसा नहीं है। तो इसमें लिखेंगे लोकतंत्र सामाजिक आर्थिक एक रूपता नहीं है। पहला, सामाजिक आर्थिक, सामाजिक आर्थिक एकरूपता नहीं है, ठीक है, सामाजिक आर्थिक एकरूपता नहीं है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि लोकतंत्र क्या है, और अगर ऐसा होने वाला होता, सब में सामाजिक आर्थिक एकरूपता आ जाती, तो भारत भी तो क्या है, लोकतांत्रिक देश है, तो भारत में भी ये हो जाना चाहिए था, हमारे देश में भी सामाजिक आर्थिक एकरूपता आ जानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो इसलिए हम कहेंगे कि लोकतंत्र जो है सामाजिक आर्थिक एकरूपता नहीं है। इसके अलावा इसका मतलब ये नहीं है कि लोकतंत्र क्या है, लघु सरकार नहीं है।
ठीक है, हम ये कहते हैं कि जो, जो पूरी जनता है, पब्लिक है, उसने क्या कर दी है, एक छोटी सरकार का निर्माण कर दिया है। ये भी क्या नहीं है, लोकतंत्र नहीं है। इसके अलावा जो लोकतंत्र होता है उसमें राजनीतिक और प्रशासनिक कार्यकुशलता भी नहीं रहती है। ठीक है, क्योंकि क्या है, कोई भी बिना पढ़ा लिखा आदमी भी क्या होता है, लोकतंत्र में अगर वो सही कह देंगे तो उसको क्या माना जाएगा, सही माना जाएगा। ठीक है, और इसके अलावा लोकतंत्र में स्थिरता नहीं रहती है। लोकतंत्र में जो है आपकी जो सामाजिक स्थिति है, कानून व्यवस्था उतनी अच्छी नहीं रह पाती है, क्योंकि आपको क्या करना पड़ता है, अगर आप किसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करने जाएंगे तो जो पब्लिक का शासन है, पब्लिक उसका विरोध करेगी, क्योंकि आपको पता है कि हमें पाँच साल तक क्या जाना है, चुनाव में जाना है करके। तो वो भी आप इसमें लिख सकते हैं कि तीसरा है इसमें राजनीतिक एवं प्रशासनिक कार्यकुशलता भी नहीं रहती है इसमें। ठीक है, ये भी नहीं देखने को मिलती है आपका लोकतंत्र में, राजनीतिक प्रशासनिक कार्यकुशलता। ये आएगा क्वेश्चन इस टाइप का, ठीक है। फिर वहां पे जो है आप ये कहोगे कि भैया ये क्वेश्चन तो हमने देखा ही नहीं था, तो इसको भी आपको क्या है जानना है। इसका मतलब है कि आपने लोकतंत्र को क्या कर लिया है, समझ लिया है। जो ऊपर हमने परिभाषाएं और अर्थ लिखा वो तो क्या है, फैक्ट है। ठीक है, फैक्ट अपनी जगह सही है, वो आप याद कर लोगे, लेकिन आप समझ समझ रहे हो इसको या नहीं समझ रहे हो, ये भी आपको क्या करना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा। ठीक है, <clears throat> इसके अलावा स्थिरता और कानून व्यवस्था की भी क्या रहती है, आपकी कमी रहती है किसमें, लोकतंत्र में। चौथा पॉइंट है इसमें स्थिरता एवं कानून व्यवस्था। एक्चुअली क्या होता है, हमें समय समय पर जो निर्णय लेने होते हैं वो पब्लिक के हिसाब से लेने पड़ते हैं, जनता जो सोचती है, क्योंकि अंत में हमें किस कहाँ जाना पड़ता है, जनता के दरबार में ही जाना पड़ता है। अब इसके बात करते हैं, इसके दो आयाम हैं जिसको हम बोलते हैं, एक तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र, एक जिसको बोला जाता है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। तो दोनों चीजों की बात करते हैं, इसके दो आयाम हैं। इससे भी आपका प्रश्न बन सकता है। अब ये सीधे सीधे प्रश्न नहीं आएगा, मैं पहले बता रहा हूं, ठीक है, मैं शुरू से आपको बताया आया हूं कि आपका सीधे सीधे आपको प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब या अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब इतना पूछा जाएगा, ये संभव नहीं है। थोड़ा आप इससे आगे बढ़ेंगे, क्यों? क्योंकि अब जो है लेवल जो है बढ़ा दिया है, चाहे यूकेपीएससी है चाहे यूके ट्रिपल एस सी है, आप लोग एग्जाम देते होंगे। अब वो पेपर का पैटर्न नहीं रहा जो आज से तीन चार साल पहले रहा करता था, अब जो है बहुत अंतर आ चुका है। तो हमें अपने पढ़ाई के स्तर में भी क्या करना पड़ेगा, परिवर्तन करना पड़ेगा, ठीक है। और ये जो पेपर है, जो ये पेपर है, इसको आप जनरल जैसे Political science पढ़ते हैं उस तरह से आप इसको नहीं पढ़ सकते हैं।
ये आपको एकेडमिक वे में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि इसका अच्छा खासा लेवल आ रहा है। पिछली बार देखा होगा आपने Political science की जो मेरिट थी, अगर आप आर्ट्स के जितने सब्जेक्ट देखें उसमें सबसे कम मेरिट जो है Political science की आई थी। कारण एक तो इसका सिलेबस जो है बहुत ज़्यादा है, दूसरा क्या है जो इसका लेवल था वो काफ़ी अच्छा दिया था उन्होंने, ठीक है। और साथ में एक और चीज़ करेंगे, मैं कई बार आपको बताते आया हूँ कि आप अभी से, अभी आपका नवंबर चल रहा है, नवंबर के बाद जितनी भी समसामयिक घटनाएं होती हैं उन घटनाओं को आप जो है लिखते रहेंगे। एक कॉपी बनाइए, उसमें लिखिए कि बीच-बीच में जैसे हमारे प्रधानमंत्री हैं, विदेश मंत्री हैं, किन्हीं देशों में जाते हैं, अलग-अलग देशों में, तो पिछली बार जो है लगभग 25 से 30 क्वेश्चन जो है उन्होंने इसी प्रकार के पूछे थे। और मैं आपको बता दूं कि अक्टूबर में पेपर हुआ था और अक्टूबर से पहले जो है सितंबर अगस्त तक, अगस्त तक की घटनाएं उनके द्वारा पूछी गई थी। तो इस बार भी अगर अगस्त में पेपर होता है तो ये मान के चलिए कम से कम जून तक की घटनाएं आपको पता होनी चाहिए कि इस बीच क्या-क्या हुआ है करके। तो अभी से आप शुरुआत करेंगे। आप लोगों ने जो है हमारा कोर्स जिन बच्चों ने परचेज कर लिया है, जिन आपके मित्रों ने परचेज कर लिया है, खरीद लिया है, तो आप जो है अभी से शुरुआत कीजिए। कई और ट्रिक्स आपको बताई जाएंगे, क्योंकि क्या है हम उसी तरीके से पढ़ेंगे जिस तरीके से जो है आपका जो है यूकेपीएससी क्या पूछ रहा है, प्रश्न पूछ रहा है। मैंने कई सारी चीज़ें आपको पहले भी बताई, तो अगर आप क्लास से जुड़ते हैं तो आपको वो चीज़ें क्या चलेंगी, पता चलेंगी। तो आप बात करते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र, जिसको क्या बोला जाता है, प्रतिभागी लोकतंत्र भी बोला जाता है, शुद्ध लोकतंत्र भी बोला जाता है, ठीक है। तो पहला है आपका, पहला आयाम है इसका प्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र को शुद्ध लोकतंत्र भी बोला जाता है और तीसरा इसको प्रतिभागी लोकतंत्र भी बोला जाता है, प्रतिभागी लोकतंत्र भी। इस प्रकार का लोकतंत्र पुराने समय में प्रयोग किया जाता था क्योंकि वहां पे छोटे-छोटे राज्य होते थे, बिल जैसे यूनान में आप लोगों को पता होगा, यूनान में छोटे राज्य होते थे जिसको नगर राज्य बोला जाता था। तो कम जनसंख्या होती थी तो वहां पे आसानी से प्रयोग कर लिया जाता था। सब लोग बैठे और सबने कहा भैया इसको क्या बना दो, राजा बना दो, या सबने कहा इस ये निर्णय ले लेते हैं, तो ले लिया भाई प्रत्यक्ष लोकतंत्र से। जैसे प्लेटो कहते थे भाई कि जनसंख्या आपका 5040 होनी चाहिए, रूसो कहते थे 10,000 होनी चाहिए। तो इतने छोटे-छोटे 5,000 10,000 के आपके जनसंख्या के राज्य होंगे, तो आसानी से इसमें जो है प्रत्यक्ष लोकतंत्र आपका क्या किया जा सकता है, प्रयोग किया जा सकता है। तो यूनान में इस तरह का प्रयोग आपका किया जाता था और पुराने समय में, प्राचीन समय में इसी प्रकार का लोकतंत्र आपको देखने को मिलेगा। भारत में भी ऐसा लोकतंत्र देखने को मिलता है जो आपका होता है, आपका जो ग्राम पंचायत के जब क्या होते हैं, इलेक्शन होते हैं, तो इस प्रकार का लोकतंत्र आपको देखने को मिलता है। वहां पे आप कहते हो ना भारत में कि आपका क्या हुआ है।
निर्विरोध चुना गया है। निर्विरोध कैसे चुना जाता है? सब लोग बैठते हैं और कहते हैं इसको हम इस बार क्या बना देते हैं, ग्राम प्रधान बना देते हैं, ये हमारे क्या रहेंगे, ग्राम प्रधान रहेंगे। ठीक है, तो ये भारत में ग्राम पंचायतों में देखने को मिलता है। भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रतिभागी लोकतंत्र या शुद्ध लोकतंत्र भी आपका देखने को मिलता है। इसके बाद देखिए, अब ये ज़्यादा देशों में प्रचलित तो है नहीं, प्रचलित नहीं होने का कारण इसका क्या है, अब जनसंख्या ज़्यादा है और देशों की जनसंख्या बढ़ गई है, तो बढ़ गई है तो वहाँ पे क्या लोकतंत्र चलता है, जिसको हम बोलते हैं आपका अप्रत्यक्ष लोकतंत्र या जिसको बोलता है प्रतिनिधियात्मक शासन, जिसको आपका रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट भी बोला जाता है। प्रतिनिधियात्मक शासन, प्रतिनिधियात्मक शासन, ठीक है, ये चलता है। अब प्रतिनिधियात्मक शासन देखने को मिलता है, जिसको हम अप्रत्यक्ष लोकतंत्र भी कहते हैं। और क्योंकि ये क्या है, जनसंख्या ज्यादा होने के कारण इस प्रकार का लोकतंत्र अब क्या है आपका ज्यादा लोकप्रिय है, तो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र इसको देखा जाता है। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र ये था। अब इसमें कुछ विशेष शब्द हैं। एक्चुअली क्या है, ये वर्तमान में जो है आपका, वर्तमान में स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, वर्तमान में स्विट्जरलैंड में है कौन सा, प्रत्यक्ष लोकतंत्र। अब जब बात करते हैं तो वहां पर कुछ एक शब्द हैं आपका जो प्रयोग किए जाते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र के लिए। तो सबसे पहला जो शब्द है उसमें जिसको बोला जाता है आरंभक या आरंभन, जिसकी बुक में जो भी लिखा होगा कोई दिक्कत नहीं है, आरंभन या इसको बोला जाता है आरंभक, दो शब्द है, आरंभन या आरंभक। एक्चुअली क्या होता है, ठीक, ये कहाँ स्विट्जरलैंड में बात की बात हो रही है, आरंभक और आरंभन की बात है। जब भी कोई कानून बनाना होता है, यानी कि जनता को किसी कानून की आवश्यकता होती है, तो उसकी शुरुआत संसद न हो, से न होकर कहाँ से होती है, जनता से होती है। जनता इनिशिएट लेती है, जनता क्या करती है, शुरू करती है, तो उसको बोला जाता है आरंभन या आरंभक। अगर परीक्षा में आएगा तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र का ही क्या है, भाग है, आरंभक या आरंभन। तो मैं इसको नेक्स्ट स्लाइड में लिख रहा हूं कि आपका आरंभन और आरंभक का अर्थ है कि कानून बनाना, कानून बनाने की जो शुरुआत है कहाँ से की जाती है, शुरुआत जनता द्वारा की जाती है, जनता द्वारा की जाती है।
क्लियर हो गया होगा, ठीक है, यहां तक आपको समझ में आ गया होगा कि इसको बोला जाता है आरंभ। दूसरा होता है प्रत्यावहन, इसको बोला जाता है प्रत्यावहन, दूसरा शब्द है, ये भी स्विट्जर स्विट्जरलैंड में ही प्रयोग प्रयोग होता है प्रत्यावहन। प्रत्यावहन का मतलब होता है रिकॉल। अगर कोई व्यक्ति, हमारे वहां भी बीच में चर्चा हो रही थी राइट टू रिकॉल होना चाहिए, लोगों को वापस बुलाने का अधिकार। अगर हम चुन के भेजते हैं, अगर वो उसका क्या नहीं करते हैं, अपने क्षेत्र विशेष के लिए कोई कार्य नहीं करते हैं, तो उनको पांच साल तक क्यों ढोना है, वापस बुलाओ, ठीक है। तो उसको राइट टू रिकॉल का प्रयोग करने की बात हो रही थी, लेकिन वो अभी उसको प्रयोग नहीं किया जा चुका, जा गया है। हो सकता है भविष्य में जो है इसका प्रयोग किया जाए, लेकिन वहां पे होता है, इसको बोलते हैं प्रत्यावहन, ठीक है, चुने हुए प्रतिनिधि को वापस बुलाना, अमेरिका में भी लागू होता है, ठीक है। चुने हुए प्रतिनिधियों को, चुने हुए प्रतिनिधियों को वापस बुलाना। और क्यों वापस बुला रहे हैं भाई? काम नहीं कर रहे हैं इसलिए वापस बुलाना। क्यों? यदि वे अपने कर्तव्यों का निर्वहन सही तरीके से नहीं करते हैं, निर्वहन सही तरीके से नहीं करते हैं, तो उनको क्या किया जाता है, आपका वापस बुलाया जा सकता है। तो इसको इसके लिए शब्द प्रयोग किया जाता है प्रत्यावहन। इसके अलावा तीसरी चीज है परिपृच्छा, जिसको बोलते हैं रिफरेंडम। परिपृच्छा, ठीक है। परिपृच्छा का मतलब होता है कि आपका जो जनता है वो क्या करती है, पोल कराती है, पोल परिपृच्छा में, या यानी कि जनता द्वारा क्या किया जाता है, मतदान, मतदान किया जाता है। किसी भी मैटर में हो सकता है वो, सरकार जब किसके ऊपर डाल देती है, जनता के ऊपर, जनता को अच्छा लगेगा तो ठीक है, लेकिन एक बात इसमें है, अगर जनता के द्वारा जो मत दिया गया, अगर वो सरकार को पसंद आए तब भी मानना पड़ता है, नहीं पसंद आए तब भी मानना पड़ता है। तो सरकार इसके लिए क्या होती है, बाध्यकारी होती है। सरकार इसके लिए बाध्यकारी होती है, सरकार को मानना ही मानना पड़ता है, बाध्यकारी होती है। तो इसको बोलते हैं रिफरेंडम या इसको बोला जाता है परिपृच्छा। आप लोगों ने देखा होगा 2016 में एक घटना हुई थी, ईयू जिसको बोला जाता है यूरोपियन यूनियन, ठीक है, यूरोपियन यूनियन का सदस्य था ब्रिटेन। 2016 में यही रिफरेंडम हुआ था आपका ब्रिटेन में। कब हुआ था? 2016 में, ठीक है। तो कहाँ किया गया था? ब्रिटेन में रिफरेंडम का प्रयोग किया गया था। और जो जिसको ब्रिजिट भी बोला जाता है आपका, आप लोगों ने कहीं पे सुना होगा कि जो आपका ब्रिजिट है उससे जो है किसका, ब्रिटेन का अलग होना, किससे, ईयू से। तो ब्रिटेन में इसी रिफरेंडम के द्वारा, और ब्रिटेन जो है 2020 में क्या हो गया था, इसके द्वारा 2020 में आपका ईयू से अलग हो गया था ब्रिटेन, ठीक है। जो यूरोपियन यूनियन है उससे जो है ब्रिटेन को क्या होना पड़ा, अलग होना पड़ा। तो ये है आपका प्रत्यक्ष लोकतंत्र, और उसमें इन शब्दों को जरूर याद रख लीजिएगा, क्योंकि आपका प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन से प्रत्यक्ष लोकतंत्र के तत्व नहीं है, ठीक है। तो उसमें आपका प्रश्न आ सकता है आरंभक, उसमें आपका ऑप्शन आ सकता है दूसरा प्रत्यावहन, तीसरा आ सकता है परिपृच्छा, ठीक है। तो बड़े अच्छे लेवल का प्रश्न बनता है फिर ये, ठीक। और अलग-अलग भी आ सकता है कि भैया प्रत्यावहन क्या है, परिपृच्छा क्या है, ठीक। तो आप इसको जरूर क्या कर लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये बड़ा अच्छा प्रश्न इसमें से बनता है। इसके बाद जब ये तो जनसंख्या कम थी तो इस तरह का प्रयोग किया गया था। तो एक तो मैंने बताया आपका कि जब जनसंख्या कम थी तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र मैंने कहा यूनान में या प्राचीन समय में भी लिख सकते हैं, इसमें ऐसा प्रयोग किया जाता था प्राचीन समय में। लेकिन उस समय जनसंख्या कम थी, मैंने कहा प्लेटो है, रूसो है, उन लोगों ने बड़े कम कम जनसंख्या बताई थी। नगर राज्य उसमें प्रयोग किया जाता था जिसको पोलिस बोला जाता था। पोलिस का ही मतलब होता था नगर राज्य, मतलब नगर कितनी जनसंख्या हो सकती है एक नगर की, तो उसको क्या माना गया था, राज्य माना गया था। तो उसके कारण उस समय प्रत्यक्ष लोकतंत्र की क्या थी, व्यवस्था थी। तो वर्तमान समय में तो बड़े-बड़े राज्य हैं, उनकी जनसंख्या भी ज्यादा है, तो ऐसा प्रयोग होता नहीं है प्रत्यक्ष लोकतंत्र का। तो लेकिन वर्तमान में स्विट्जरलैंड एक ऐसा देश है, तो स्विट्जरलैंड में ये चीजें क्या होती हैं, अभी भी प्रयोग की जाती हैं। तो उसमें इन शब्दों का प्रयोग मैंने आपके साथ किया, तो इनको आप देखेंगे। फिर क्या हुआ, जनसंख्या बढ़ी, तो जनसंख्या बढ़ी, किसकी जनसंख्या बढ़ी, राज्यों की। तो क्या किया गया, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को अपनाया गया, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रतिनिधियात्मक शासन, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट जिसको बोला जाता है। तो रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट को क्या किया गया, स्वीकार किया गया। जेएस मिल की जो किताब है रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, ठीक है, आप लोगों को पता होगा, प्रतिनिधियात्मक शासन करके ही उनकी किताब है मिल की। तो साथ साथ में आप जो है, मैंने जैसा कहा था कि आप बुक्स भी क्या कर सकते हैं, आपका याद कर सकते हैं। तो प्रतिनिधियात्मक सरकार करके उनकी एक बुक है, किसकी, मिल की।
ठीक है, तो हम बात करेंगे, चलिए अब बात करेंगे दूसरा जो आयाम है इसका, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रतिनिधियात्मक शासन। ठीक है, इसका प्रयोग क्यों किया गया? राज्यों की जनसंख्या बढ़ने के कारण के कारण वर्तमान में यह काफी लोकप्रिय है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है कि हमारे एक प्रतिनिधि को चुन लिया जाता है, वो हमारे तरफ से, हम डायरेक्ट भाग नहीं लेते हैं शासन के कार्यों में, हमारा प्रतिनिधि हमारे लिए क्या करता है, कार्य करता है। जैसे हम भारत की बात करें तो भारत में अगर आप देखेंगे, भारत में जो प्रतिनिधि होते हैं उसको बोलते हैं एमएलए और MP, member of parliament, member of legislative assembly. इसको जो आप बोलते हो, इसको विधायक बोलते हो आप, और इसको बोलते हो सांसद। तो हम किसको चुन लेते हैं, सांसद को चुन लेते हैं, और हम किसको चुन लेते हैं, आपका विधायक को चुन लेते हैं। ये हमारी तरफ से कार्य कर लेते हैं, जो ये आपका अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का क्या है, आपका फॉर्म है। ठीक है, अब ये इसलिए किया गया, मैंने एक बुक बताई थी आपका रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, रिप्रेजेंटेटिव तो गवर्नमेंट जो आपकी बुक है ये किसकी है, या इसको बोल सकते हैं आप प्रतिनिधियात्मक सरकार, हिंदी में प्रतिनिधियात्मक सरकार। किसकी बुक है, जे एस मिल की, जे एस मिल। ठीक है, एक हमने ब्राइस की बुक बताई थी आपको स्टार्टिंग में, मॉडर्न डेमोक्रेसीज करके, बहुत पूछी जाती है। एक आपका रिप्रेजेंटेटिव आपका, अ, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, जिसको आप क्या बोलते हैं, प्रतिनिधियात्मक सरकार, ये किसकी है आपकी, जे एस मिल की। तो इन, ये जो है बहुत बड़े क्या है आपके इस इसके समर्थक हैं। वर्तमान में जितनी भी शासन व्यवस्था है, अब आपका प्रश्न बनेगा कि निम्नलिखित में से कौन सी शासन व्यवस्था में आपका लोकतंत्र, ये अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को अपनाया गया है। तो भारत में क्या है, आपकी संसदीय प्रणाली है, यहाँ पर भी अपनाया गया है। अध्यक्षात्मक सरकार में भी इसी को अपनाया जाता है, संघात्मक सरकार में भी इसी को अपनाया जाता है। तो आजकल हर फॉर्म में यही लोकप्रिय है। उसका कारण है जनसंख्या। जनसंख्या ज़्यादा है तो आप प्रत्यक्ष लोकतंत्र नहीं अपना सकते हैं, तो यही इसी लोकतंत्र को है आपका, इसको अपना सकते हैं। अब इसके लक्षण क्या है, आप कैसे मानेंगे करके, आपका यहाँ पर क्या होगा, आपका अप्रत्यक्ष लोकतंत्र होगा। तो थोड़ा सा उसको देख लेते हैं, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र के लक्षण, ठीक है, आप कैसे पहचानेंगे। सबसे पहले इसमें एक से अधिक राजनीतिक दल होते हैं। जैसे भारत में भी आपका अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है या प्रतिनिधियात्मक शासन, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट है, तो उसको आप कैसे देखेंगे, सबसे पहले उसमें जो है एक से अधिक राजनीतिक दल देखने को मिलेंगे, एक से अधिक राजनीतिक दल, एक से अधिक राजनीतिक दल, ठीक है। हमारे वहां भी कई सारे दल हैं, ठीक। और इसके अलावा वयस्क मताधिकार, ये भी इसका लक्षण है, वयस्क मताधिकार, ये हमारे वहां भी है। आप कंपेयर करते रहना कि भारत में भी ऐसा ही देखने को मिलता है। इसके अलावा सावधिक चुनाव, सावधिक मतलब एक टाइम पीरियड के बाद यहाँ पे इलेक्शन होते ही होते हैं। सावधिक चुनाव, सावधिक मतलब समय से यहाँ पर क्या होते हैं, इलेक्शन होते हैं। जैसे हमारे वहाँ क्या दिया गया है, उसके लिए पाँच वर्ष दिया गया है। अलग अलग देशों में अलग अलग है, जैसे अमेरिका में चार ही वर्ष में होते हैं, लेकिन वहाँ के राष्ट्रपति के चुनाव चार वर्ष में होते हैं, लेकिन वहाँ पे जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है, जिसको आप प्रतिनिधि सभा है कहते हैं, उसके चुनाव केवल दो वर्ष में हो जाते हैं, ठीक है। राष्ट्रपति के चुनाव तो चार वर्ष में होंगे, लेकिन जो वहाँ का कांग्रेस का जो लोकप्रिय सदन है, हालांकि वहाँ पे दोनों सदन है, चाहे सीनेट है चाहे प्रतिनिधि सभा है, दोनों के इलेक्शन होते हैं। जैसे भारत में केवल लोकसभा के इलेक्शन होते हैं, राज्यसभा के सदस्यों को हम नहीं चुनते हैं, लेकिन वहाँ पे दोनों के सदस्यों को कांग्रेस के, कांग, भारत में संसद कहते हैं, वहाँ कांग्रेस कहते हैं, कांग्रेस के क्या है, दो सदन है, तो दोनों सदनों के चुनाव होते हैं। लेकिन जो वहाँ प्रतिनिधि सभा है उसका टाइम पीरियड केवल दो साल है, लेकिन वहाँ का राष्ट्रपति का कार्यकाल क्या है, चार वर्ष है। लेकिन वहाँ भी इलेक्शन होते हैं, तो साविधिक मतलब क्या होगा कि समय से क्या होते हैं, आपके चुनाव होते हैं।
एक व्यक्ति एक वोट, ऐसा नहीं है कि जो ज्यादा पढ़ा लिखा है, जिसके पास ज्यादा संपत्ति है, उसको ज्यादा वोट देने की जरूरत होती है, मतलब या उसको ज्यादा वोट देने का क्या दिया जाता है, अधिकार दिया जाता है, ऐसा नहीं होता है। एक व्यक्ति एक वोट, ये भी इसमें देखने को मिलती है, क्योंकि भारत में भी ऐसा ही देखने को मिलता है कि एक व्यक्ति को क्या मिलेगा, आपका एक वोट मिलता है। ठीक है, नागरिक स्वतंत्रता देखने को मिलती है। ठीक है, इसके अलावा कि जो शासन का मुखिया होता है वो वंशानुगत नहीं होता है। शासन का मुखिया वंशानुगत नहीं, ठीक है, शासन का मुखिया जो है वंशानुगत नहीं होता है, यानी कि जो आपका चाहे राष्ट्रपति है, क्योंकि हमारे वहाँ दो मुखिया होते हैं अगर भारत की बात करूं, एक नाम मात्र का, एक वास्तविक। नाम मात्र के मुखिया भारत के राष्ट्रपति हैं, वास्तविक रूप से उनका प्रयोग कौन करते हैं, प्रधानमंत्री करते हैं। लेकिन दोनों ही क्या नहीं है, वंशानुगत नहीं है। ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री का बेटा ही प्रधानमंत्री बनेगा, अगर बनेगा भी तो भैया इलेक्शन जीत के आएगा, बन सकता है, मैं ये नहीं कह सकता हूं कि नहीं बनेगा, लेकिन ऐसा नहीं है जैसे राजा में परिपाटी चलती थी कि राजा का बेटा ही क्या बनेगा, आपका राजा बनेगा करके। इसके अलावा वहां पर क्या रहता है, विधि का शासन, कानून का शासन होगा, विधि के समक्ष जो है विधि का शासन। और एक और चीज इसमें बता दूं, जहां भी विधि का शासन आएगा इसके साथ जो है डाइसी का नाम भी आएगा। डाइसी याद कर लीजिएगा, विधि का शासन जो है, एक प्रश्न यहाँ से भी बनता है, विधि की शासन की जो अवधारणा है किसकी है करके, वो डाइसी की है। और विधि का शासन का मतलब होता है कानून के समक्ष क्या है, सब बराबर हैं और सबको क्या मिलेगा, बराबर हक मिलेगा करके। तो ये आप इसको लिख सकते हैं। इसके अलावा एक और चीज लिख सकती है कि यहाँ पर जो है स्वतंत्र न्यायपालिका की व्यवस्था देखने को मिलती है। आठवां पॉइंट, स्वतंत्र न्यायपालिका। ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी अगर आपको लग रही है तो आप बता सकते हैं, नहीं तो आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं कि जो लोकतंत्र के प्रकार हैं। ठीक, यहां से भी प्रश्न बनते हैं। उससे पहले एक और छोटी सी चीज आपको बताना चाहूंगा। एक शब्द इसमें प्रयोग किया जाता है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपको अच्छे लेवल से पढ़ा दिया जाए जिससे आपका ये टॉपिक क्लियर हो जाए। हमारे पास समय है और ये ना हो कि हम लोकतंत्र पढ़ें और लोकतंत्र से ही हमारा प्रश्न क्या हो जाए, गलत हो जाए करके। एक नाम है आपका सैमुअल पी हंटिंगटन।
चलिए पहले मैं इसका टॉपिक लिख देता हूं, क्योंकि इसमें जो है लोकतंत्र की तीन लहरें, क्योंकि मैं ज़्यादा नहीं बताना चाहूँगा इससे, क्योंकि हो सकता है एक छोटा सा प्रश्न इससे बने। लहरें, ठीक है, इससे क्या समझते हैं हम? एक्चुअली हुआ क्या, एक नाम था सैमुअल पी हंटिंगटन करके, सैमुअल पी हंटिंगटन, इन्होंने इस शब्द का प्रयोग किया, किसका? स्वतंत्र लोकतंत्र की तीन लहरें करके। एक्चुअली ये तीन लहरें क्या है? ये तीन लहरें ये हैं, समय समय पर इनका जो प्रयोग हुआ अलग अलग जगह के लिए हुआ, तीन जगह के लिए, तो इसको स्वतंत्रता की तीन लहरें कहा गया। जो प्रथम लहर आई, प्रथम लहर, अब एक्चुअली की जो ये प्रथम लहर थी इसमें क्या हुआ, आपको पता होगा कि सबसे पहले आपका जो स्वतंत्रता मिली वो यूएसए को मिली। तो यूएसए और यूरोप के देशों जो स्वतंत्र हुए, तो सबसे पहले लोकतंत्र की स्थापना कहाँ हुई? प्रथम लहर में इन्हीं देशों में हुई। कौन कौन से? यूएसए और यूरोप के देशों में, यूरोप के देशों में लोकतंत्र की स्थापना, लोकतंत्र की स्थापना हुई, ठीक है। तो इसको प्रथम लहर कहा गया। इसके बाद द्वितीय लहर कहाँ आई? द्वितीय लहर वहां आई जो आपका थर्ड वर्ल्ड थे, तृतीय विश्व के जो देश थे, जैसे उसमें मैं सीधे सीधे लिख देता हूं तृतीय विश्व। तृतीय विश्व कौन है? तृतीय विश्व में है आपका एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के देश। इन देशों में जो है द्वितीय लहर में क्या आया आपका? लोकतंत्र आया। जो क्या थे, उपनिवेशवाद, रंगभेद, साम्राज्यवाद, इससे पीड़ित देश थे। तो इन देशों में क्या आया, द्वितीय लहर में यहाँ पर क्या हुई, लोकतंत्र की स्थापना हुई। प्रथम लहर में कहाँ हुई, यूएसए और यूरोप के देशों में क्या हुई आपकी लोकतंत्र की स्थापना हुई। तीसरा जो है आपका इसमें जो तीसरी लहर आई, वो तीसरी लहर आई विश्व के उन देशों में जहां क्या हुए, साम्यवाद था। विश्व द्वितीय लहर और इसके बाद लास्ट वन तृतीय लहर।
तृतीय लहर। तो जो आपके क्या थे, साम्यवादी देश थे, तो साम्यवादी देशों में क्या आया, तृतीय लहर में क्या हुई, लोकतंत्र की स्थापना हुई। बस इतना ही याद करना है इसमें, लोकतंत्र की क्या हुई, स्थापना हुई। ठीक है, तृतीय लहर में जो साम्यवादी देश थे उन देशों में क्या हुई, आपकी लोकतंत्र की स्थापना हुई। प्रथम लहर में यूएसए और यूरोप के देशों में लोकतंत्र की स्थापना, द्वितीय में तृतीय विश्व के जो देश थे उनमें जो है, जैसे उसमें एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के जो गरीब देश थे, जो साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद, रंग भेद आदि चीज़ों से क्या थे, पीड़ित थे, तो इन देशों में, क्योंकि ये द्वितीय विश्व युद्ध के समय की बात है, उसके बाद कई देश क्या हुए, स्वतंत्र हुए। आप लोगों को पता होगा भारत भी उसके बाद ही स्वतंत्र हुआ। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत में लोकतंत्र की जो लहर है, भारत में लोकतंत्र की जो स्थापना है कौन सी लहर में हुई, तो आप लिखोगे द्वितीय लहर में। भारत भी थर्ड वर्ल्ड का क्या है, देश है। भारत के का, का जो उदय हुआ वो भी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हुआ। तो अगर भारत को भी आप कहोगे तो भारत भी कहाँ होगा, यही हुआ। तो भारत में जो लोकतंत्र की स्थापना होती है वो भी कब होती है आपका, द्वितीय लहर में। इसको याद रखेंगे इसमें, ठीक है। बस आपको इतना ही याद रखना है इसमें। इसी से मिलता जुलता एक और प्रश्न है अरब स्प्रिंग का, ठीक है। अरब स्प्रिंग क्या है, ये प्रश्न पूछा गया है कई बार, इसी से मिलता जुलता है, मैंने ये भी बता दिया आपको, ठीक। तो अरब स्प्रिंग भी क्या था आपका, इसको कहीं कहीं पे लोकतंत्र की चौथी लहर भी बोला जाता है। अरब स्प्रिंग क्या है, अरब स्प्रिंग क्या है? एक्चुअली अरब स्प्रिंग में क्या हुआ, बिना किसी खून खराबे के यहां पर भी क्या हुआ, कई आंदोलन हुए जिससे जो अरब देश है, अरब देशों में भी किसकी स्थापना हुई, लोकतंत्र की। अरब देशों में भी लोकतंत्र की क्या हुई, स्थापना हुई और की स्थापना बिना किसी हिंसा के, बिना किसी हिंसा के, ठीक है। तो इसको बोला गया अरब स्प्रिंग, ठीक। और इसका इस, इस शब्द की को जिसने दिया था उनका नाम है आपका मार्क लिंच, मार्क लिंच द्वारा इस शब्द को दिया गया या इस शब्द को गढ़ा गया, जो भी लिखा, शब्द को इस शब्द को दिया गया, ठीक है। इसको बोला गया, किसने दिया है? मार्क लिंच ने दिया, ठीक है। मार्क लिंच द्वारा ये शब्द आपका दिया गया और ये अरब स्प्रिंग, अरब देशों में भी लोकतंत्र की क्या हुई, स्थापना हुई। इसमें बिना किसी क्या हुआ, हिंसा के। इसको कहीं कहीं पे मैंने कहा कि इसको क्या कहा जाता है आपका, चौथी लहर भी कहा जाता है, और कहीं कहीं पे इसको जो है आपका अरब स्प्रिंग भी कहा जाता है। तो आपका प्रश्न ये कई बार पूछा जा चुका है हाल के एक दो सालों में कि अरब स्प्रिंग का संबंध किससे है, तो आप लिखेंगे अरब स्प्रिंग का जो संबंध है अरब देशों में लोकतंत्र की स्थापना से, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई प्रश्न है तो आप पूछिए। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं लोकतंत्र के प्रकारों के बारे में। यहाँ तक कोई प्रश्न है तो पूछिए। क्लियर हो गया यहाँ तक? कमेंट सेक्शन में बताइए जल्दी से अगर क्लियर हो गया है तो। अगर ज़्यादा लिखना चाहते हैं तो इसमें और एक और चीज़ और जोड़ सकते हैं आप कि जो मिस्र के हुस्नी मुबारक हैं अरब में, मिस्र के हुस्नी मुबारक, मिस्र के होस्नी मुबारक और लीबिया के कर्नल गद्दाफी ने इसी अरब स्प्रिंग के बाद क्या छोड़ा था आपका, पद छोड़ा था, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं लोकतंत्र के प्रकारों के बारे में, और लोकतंत्र के प्रकारों की जो बात है वो हम इसको अब कल देखेंगे, कल इसके बारे में बात करेंगे और कल मिलते हैं। और आशा है आपको अच्छा लगा होगा और आप jeet ias के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं। नंबर हमने आपको जो आपकी स्क्रीन है उसके नीचे शेयर कर दिए हैं, तो आप इसमें बात करके आप क्या कर सकते हैं, हमारे जो क्लासेज हैं ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड पे चल रहे हैं, आप दोनों जगह जुड़ सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।